दमण में प्रजापिता प्रपांकोमारी इश्वरी विश्व विध्यालाई द्वारा अलपिता तनाव नामक बारा दिवसेव सीफिर का आयोचन 13 दिसम्बर से 24 दिसम्बर तक किया गया है। सभी ने इस विश्व सद्भावना दोड में हिसा लेकर सद्भावना का संदेश प्रचारित किया। इस सद्भावना दोड का आयोचन किया किया। इस विश्व स्द्भावना दोड जया है। स्द्भावना दोड़ झाल किया। झायों। प्याण। जर्चाद की मारी! जरीघन UKT फिर्चाद मेंगदी जहते हैं जरीज़ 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 बारा दिन का ये पोग्राम अलविदा तनाओ दमन में चल रहा है उसका आज नाइन्थ डे था जिसमें विश्व सद्भावना के लिए आध्यात्मिक दोड का आयोजन किया उस दोड के अंदर सभी धर्म और सभी संस्थाओं के लोगों ने सभी स्कूलों ने पार्टिसिपेट किया और दोड का मैसेज ये ही था कि आज विश्व के अंदर जो तनाओ का कारण बन रहा है वो आपसी मद्वेद है इसी के कारण मन में अशान्ती आती है तो क्योंना हम अपने संबंधों में नीजी परिवारों में, रिष्टों में और विश्व के अंदर ऐसी एक प्यार की भावना उत्पन्न करें जो विश्व के अंदर भी वसुधेव कुटुम्बकम की भावना साकार हो तो इस आत्मिक प्रेम को उत्पन करने के लिए और जगत में शांती सद्धावना का वातावरन बनाने के लिए और पर्टिकिलरली अपने रिष्टों को मधूर बनाने के लिए आज इस दोड के अंदर ब्रह्मा कुमारीज ने सभी का आवान किया था और हमें बहुत खुशी है कि ब्रह्मा कुमारीज के इस आवान पर दमनवासियों ने हजारों की संख्या में पार्टिसिपेट करके इस दोड को पूरा सफल बनाया और सभी ने खुद से ये शपत ली परिवर्तन की प्रतिग्या की कि हम खुद को बदल के अपने रिष्टों को भी मधूर बनाएंगे और जो नया साल आ रहा है उसको एक नई सोच एक नई उर्जा और आध्याप्मिक्ता के साथ नए साल की शुरुवात करेंगे और 24 डिसेंबर तक दमन में ये शिविर चलेगा और उसके बाद भी ब्रह्मा कुमारीज के अंदर जो भी इंट्रेस् होकर धोबी तलाव टेक्सी स्टेंड से लेकर तिन बत्ती होकर के वापस मशाल चोक और प्रोग्राम के स्थान पर उनका एक समापन हुआ